सो खत्रों के खिलाडी सीजन 11 में रोहिट शेटी ने की निकी तंबोली की टांग खिचाई तो चलिए आपको मैं दिखाने वाली हूँ ये इंट्रेस्टिंग सा वीडियो इस वीडियो में नमस्कार मैं इस नेकदास बागत करती हूँ आप सभी का अमारे चानल पर सो दो धाम कर बैठिए क्योंकि आज का ही है वो दिन जिसका आपको बेसबरी से इंतजार था आज आप देखेंगे खत्रों का सामदा करते हुए 13 कंटेस्टेंस को खत्रों के खिलाडी में ठीक सारे नौ बजे अब ऐसे में चलिए आपके excitement level को थोड़ा और बढ़ाते हैं कुछ interesting videos को दिखा कर जिसमें आपको मैं दिखाने वाली हूँके किस तरीके से रोहिट शेटी ने निकी तंबोली की टांग खिचाई की है जी हाँ आपको तो पता ही है खत्रों के बीच में entertainment का dose चलता ही रहता है कुछ ऐसा ही रोहिट शेटी करते हुए नजर आ रहे है रोहिट शेटी ने निकी तंबोली से पूछा कि वेल निकी आपके बारे में कुछ ऐसा बोला गया है जो कि आप हैरान रो जाओ के सुनकर ये कोई किसी ने बोला है कि अगर निकी खत्रों के खिलाडी सीजन 11 के सीजन को जीत गई तो मैं अपना सर मुडवा लूँगा अब निकी को करना था guess कि ये statement किस ने दिया है वहीं आप किसी को समझ नहीं आ रहा था कि ऐसा किस ने कहा है और निकी भी काफी confused थी वेल गाइस आपको बता दू last but not the least वरुन सूध है वो सक्ष जिन्होंने निकी तंबोली के लिए ऐसे statements दिये थे जिसके बाद निकी तंबोली ने भी कडारा जवात दिया निकी ने साफ तोर पर कह दिया मुझसे पहले तो आप ही घर जाओगे तो गाइस बहुत ही इंट्रेस्टिंग था वो टाइन जब निकी तंबोली की टांग खिचाई हो रही थी तो वहीं दूसरी तरफ अनुष्का सेन के भी टांग खिचाई करते हुए नजर आए तो वेल किसी contestant ने ये कहा कि यहाँ अनुष्का सिर्फ और सिर्फ फोटोज और विडियोज के लिए क्लिक कराने आई है खत्रों के खिलारी में अब ये किस ने कहा है ये तो सबी गैस करते ही रह गए क्या लगता है आपको किस ने कहा होगा अनुष्का सेन के लिए ये statement हमारे कॉमें सेक्शन में आप गैस करके बता सकते हैं तुमाम बॉलिवोड और टीवी दुनिया से जड़ी हरे खबरों के लिए देखते रहे हमारा चानल